राधे राधे गुरु जी।
राधे राधे।
मैं दिल्ली से आई हूँ और मेरे आपसे ये प्रश्न है कि मेरे घर में बहुत कलेश रहता है।
किससे,
एक बेटा है मेरा, वो भी मेरा कहना बिल्कुल भी नहीं मानता, ना पढ़ाई लिखाई करता है।
कहाँ है, बात कराओ
क्या है?
राधे राधे गुरु जी।
बेटा। राधे राधे। क्या नाम है आपका? मैया बैठ जाओ।
मेरा नाम गौरव है।
गौरव। तो मम्मी की बात, माता जी की बात, मैया की बात क्यों नहीं मानते?
गुरुजी मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता।
तो फिर क्या करना चाहेंगे आप?
मेरा आउटडोर गेम में ज़्यादा अच्छा मन लगता है।
बेटा गेम तो जीवन भर खेल है, पूरी ज़िंदगी तो गेम ही है। पहले पढ़ाई कर लो, पढ़ाई नहीं करेंगे तो झाड़ू पोंछा लगाना पड़ेगा फिर आपको। तैयार हैं झाड़ू पोंछा लगाने के लिए?
नहीं,
फिर बेटा गेम खेलते हैं ठीक है, आगे जो भी करना है आप कुछ भी करिए, पर पढ़ाई तो सब जगह लगेगी, बिना पढ़ाई के आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। चलो कल को आप बहुत बड़े खिलाड़ी हो गए किसी भी सब्जेक्ट के, तो कल जब लोग इंटरव्यू लेंगे आपसे तो बोलना तो आना चाहिए ना, उसके लिए तो शिक्षा की आवश्यकता है, ठीक है। इसलिए आप अपने फील्ड में आगे बढ़ें, पर सबसे मूल में शिक्षा है। शिक्षा ज़रूरी है, पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। तो आप प्रॉमिस कीजिए कि पढ़ेंगे।
मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं पढ़ूंगा।
पढ़ेंगे, पढ़ के क्या बनेंगे?
साइंटिस्ट।
हाँ, देश के लिए काम करना है आपको, ठीक है। सुंदर तालियां हो जाएं बच्चे के लिए। नहीं पढ़ोगे तो झाड़ू पोंछा लगाना पड़ेगा फिर।
गुरुजी राधे राधे।
राधे राधे।
गुरुजी मैं दिल्ली से आई हूँ। मेरे घर में शांति नहीं रहती गुरुजी।
आपकी तरफ से शांति नहीं है कि आपके पति की तरफ से?
पति की तरफ से।
कहाँ है पति आपके?
घर में है।
तो अब उनकी तरफ से नहीं है तो उन्हीं को लाना चाहो।
आए नहीं हो गुरुजी।
फिर अब आपकी तरफ से तो शांति है, तो हम आपको क्या समझाएं?
हाँ जी।
जिनकी तरफ से अशांति थी उनको ही समझाते।
हाँ जी।
चलो इनको दो माइक, उनको बोलना कि एक काम करना, वो कुछ भी बोले आप चुप रहा करो, शांति शांति रहेगी, ठीक है। वो कुछ भी बोले आपको, डे बोले डे बोली, हम तो टुप्पई टाप। <laughs> चलिए।
राधे राधे गुरुजी।
हाँ जी, राधे राधे।
गुरुजी मेरे कुंभ राशि है, तो एक पंडित जी ने बताया था शनि चल रहा है, तो क्या उपाय है, क्या करना चाहिए?
ठीक है। शनि है भगवान कृष्ण के साले। हाँ बोलो हाँ।
अच्छा। हाँ।
शनि की बहन है माता यमुना।
अच्छा।
हाँ।
हाँ।
शनि के पिता हैं सूर्य भगवान।
अच्छा।
हाँ।
हाँ।
सूर्य भगवान को जल चढ़ाइए, यमुना जी में स्नान कर लीजिए और भगवान श्री कृष्ण के ध्यान में डूब जाइए।
अच्छा। हम्म,
ये जीजा जी हैं शनि के।
अच्छा। अच्छा।
जीजा खुश तो साला पीछे पीछे घूमेगा, परेशान होने की जरूरत ही नहीं है।
सही है।
साले के चक्कर में परेशान ना होइए, जीजा को खुश कीजिएगा, ठीक है। भगवान श्री कृष्ण कौन है शनि जी के?
ठीक गुरुजी।
जीजा।
हाँ, जीजा जी हैं, क्योंकि यमुना जी बहन है और यमुना जी भगवान की पत्नी है, तो आपको शनि से परेशान होने की जरूरत नहीं है।
जीजा जी। ना।
जीजा जी की शरण में आ जाइए।
ठीक।
बिहारी जी से कहिए प्रभु आपका साला बड़ा परेशान कर रहा है, थोड़ा बातचीत कर लीजिए, तो वो कर लेंगे आपस में, फिर आप आनंद से रहिए, ठीक है, खुश रहिए।
<laughs> अच्छा अच्छा। ठीक है गुरुजी, ठीक है, प्रणाम गुरु।
राधे राधे गुरु जी।
राधे राधे।
हमारा आपसे एक प्रश्न है। हम ललितपुर जिले से आए हैं, उत्तर प्रदेश।
हाँ जी,
हमारा प्रश्न है कि जब हनुमान जी भगवान गए थे लंका जी, लंका में पहुँचे तो मच्छर का रूप रख के गए थे, तो वो मच्छर का रूप धरे, जब मसक समान रूप कपि धरी और लंका चले सुमन हरी, जब मच्छर का रूप रखा तो अंगूठी को कैसे रखा उनने अपने पास?
ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। देखिए, हनुमान जी जब मच्छर बन के गए तो ये बताओ लंका के लोग कितने बड़े-बड़े थे?
जी बहुत बड़े।
तो जब लंका के लोग बहुत बड़े थे तो वहां के मच्छर भी तो बहुत बड़े-बड़े रहे होंगे।
तो सर, तो सर अंगूठ, अंगूठी भी तो बड़ी होगी जब पहनने के लिए।
<laughs> नहीं, अंगूठी तो भारत की थी, अंगूठी तो भारत की थी ना, क्योंकि अंगूठी तो भारत की थी, भारत के भगवान राम जी भारतीय थे और लंका विदेश है, मतलब लंका में राक्षस लोग रहते थे और राक्षस बड़े-बड़े होते थे, दस-दस सिर रावण के। मैया थोड़ा बैठ जाओ मेरी माँ, अभी उनका हो तो जाए पहले। तो बेटा जो मसक शब्द है, मसक कहते हैं छोटी सी, मसक मतलब मच्छर नहीं होता, मसक समान रूप कपिधरी।
जी
लंका में आज भी मसक मतलब बिल्ली होता है।
बिल्ली।
हाँ, लंका में आज मसक किसको बोलते हैं? बिल्ली को। मसक का अर्थ होता है लघु। हनुमान जी ना तो बिल्ली बन के गए, ना तो मच्छर बन के गए, हनुमान जी छोटे से बन के गए, छोटे से हनुमान जी ही हो गए, क्योंकि हनुमान जी को इतनी सारी विद्याएं आती थीं कि वो जब चाहें अपने रूप को छोटा कर लें और जब चाहें भयं पर्वताकार शरीरा, जब चाहें तो शरीर को बड़ा कर लें। तो हनुमान जी छोटे से ही बन के गए और छोटे से हनुमान जी के पास मुख में ही मुद्रिका थी। कहाँ थी? प्रभु मुद्रिका मेली मुख माही।
मुख में।
कहाँ थी मुद्रिका? लिखा है ना हनुमान चालीसा में, प्रभु मुद्रिका,
हाँ। मेले मुख माई जलदिन ना गए अजरज नाही।
हाँ, जलधि लांघ गए अचरज नाही। हनुमान जी के मुख में मुद्रिका थी और हनुमान जी बहुत छोटे से रूप में थे। मसक शब्द का अर्थ यहाँ मच्छर बिल्ली से नहीं, मसक मतलब होता है छोटा, हाँ छोटे, ठीक है।
उसके उसके समान। जी।
और कोई सवाल देना है भैया को?
नो।